हेलो दोस्तो नमस्कार एसम किसी चानल में मैं आप सिबलंग का दिल से बहुत-बहुत सोयत करता हूँ तो दोस्तो इस वड़े में हम लोग बात करने वाले है एक बहुत इंपोर्टन्ट खबर के बारे में ठीक है एंड प्लस जो भी चीज़े हम लोग को सुनने को देखने को मिल रहे हैं उसके पीछे के रीजन्स क्या है तो सारी A-2-Z चीज़े यहाँ पर इस वीडियो में कवर होने वाले हैं इन चीज़ों को भी हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दू कि यह जो खबर है वो इंशॉरंस से क्टर से रिलेटेड हम लोग को देखने को आप भी मिल रही है इन चीज़ोंस से क्टर का जो यहां पर करने वाले है मतलब insurance sector के उपर भी अलग-अलग ऐसे नए-ने यहाँ पर मतलब कानून लाए जाएंगे, rules and regulations बनाए जाएंगे, या फिर इसको जादा से जादा promote किया यहाँ पर जाएगा ताकि insurance sector भी grow हो सके, ठीक है, तो इसी से related अलग-अलग चीजे यहाँ पर सरकार यहाँ पर कोशिश लगातार यहाँ पर कर रही है, इसी से related बहुत सारे अलग-अलग बदलाव insurance sector में भी हमनों को आने वाले समय में देखने को मिलने वाले थे, उसी में से एक बहुत बड़ा बदलाव हमनों को कुछी समय के बाद यहाँ पर देखने को मिलने वाला था, कौन सा, बीमा विस्त insurance cover यहाँ पर launch होने वाला है, मतलब बीमा विस्तार के अंदर यह सारी चीज़े launch यहाँ पर होने वाली है, बट yes, rollout soon लिखा था, मतलब अभी तक उसके उपर यहाँ पर काम जारी था, जैसे कि नाम से ही पता चल जाता है, all in one affordable insurance cover, मतलब अलग-अलग type के insurance देखने को मिल ज जाएगा, इसके उपर सरकार काम करते वे देखने का आपे मिल रहे थी, जल से जल यह launch करने का प्लान वो यहाँ पर लेकर चल रहे थी, जैसे कि आप देख सकते हो, आपको यहाँ पर मैंने बता है, तो इसमें क्या-क्या offer होने वाला था, life, health भी है, property cover भी है, और भी बहु सकते हैं, working progress हम लोग को देखने का आपे मिल रहा था, next अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, बहुत सरे approval लेने पड़ेंगे, IRDA, IK, और से, प्लस उसी की साथ-साथ, अलग-अलग insurance bodies भी हम लोग को देखने को मिल जाती है, मतलब life insurance की बात करे, health insurance की बात करे, general insurance की बात करे, वहाँ से भी अलग-अलग approval से आपे लिये जा रहे थे, और जो फिलाल अगर हम लोग बात करे, IRDAI, जो की insurance segment का head body है, regulator है, तो उनने भी अपना vision यहाँ पे सामने रखा था कि हर एक को insurance का coverage मिलना चाहिए, by 2047, मतलब हमारी आजादी को 100 साल complete होते वक, यहाँ पे हर किसी की पास तो insurance coverage आपे रहना चाहिए, और insurance से related अभी भी देखा गया, तो इतना ज़्यादा awareness समनों को देखने का आपे नहीं मिलता है, बहुत से लोग as a insurance को investment की साब से देखते है, जो की totally यहाँ पे गलत होता है, ठीक है, जैसे कि आपको पता है कि इसी से related awareness लोगों में ज़्य ज़्यादा यहाँ बढ़ना चाहिए, ठीक है, तो insurance से related, ज़्यादा से ज़्यादा promotion सरकार भी करने की कोशिच करी थी, digital form में भी इसको यहाँ पे launch करने की बात यहाँ पे चल रही थी, जिसमें artificial intelligence ही, उसी के साथ साथ machine learning की अगर हम लोग बात करें, यह जितने भी latest technologies देख देखने के आपे मिल जाते maximum, वो एक ही policy के अंडर अपले हों को देखने का आपे मिल जाएगी, इसी से related यह काम हम लोग को चलते वे देखने का आपे मिल रहा था, बट, जैसे का कि बट मतलब कि यह आने वाला था कब तक, अगर हम लोग आपे बात करें, तो इसके अगर मे जो plan देखने को मिल रहा है, delay होते वे देखने का आपे मिल सकता है, yes, so अगर हम लोग आपे बात करें, तो इसके पीछे का reason क्या है, क्या IRDAI के और से कोई delay हो रहा है, तो बिलकुल भी नहीं, in fact IRDAI, जो की insurance का regulator है, उन्होंने तो in fact सारी guidelines prepare करके रखी हुई है, यह तो अप अलग पॉलिस या अलग अलग टाइप के JST लगते वे देखने को मिल जाते है, तो यह जो all-in-one insurance देखने को मिल जाते है, उसके ओपर JST कितना charge करेंगे, यह अभी तक तो तह तो हुआ नहीं है, और इसी चीज़ के चलते हैं, यह सारा जो प्रोग्राम है, वो अमनों को delay ह होते वे देखने को आपे मिल रहा है, तो आप देख सकते हैं, रिखे, BMA, Vistar, Launch may get delay, why? Because JST Council is yet to decide कि JST मतलब इसके ओपर कितना होना चाहिए करके, और बीच में आपे यह भी बोला गया था दोस्तों, कि इसको promote करने के लिए, insurance sector को promote करने के लिए, खास करके digital way में promote करने के इसके ओपर कोई भी JST नहीं लगाया जाएगा करके, तो यह बात भी फिलाल तो सामने आपे आते वे देखने को, नहीं पर यह सारी फिलाल तो report के जरीए आपे चल रहे है करके, so problem क्या है यह आपे, ठीक है, तो फिर JST Council के बेठक बुला दो, तो problem यह है दोस्तों कि फिला Council की बेठक यहापे बुलाए जाएगी, और फिर यहापे edition लिया जाएगा, कि इसके ओपर क्या करना है करके, इसमें अगर देखा गए, तो एक अच्छी खबर यह है, कि IRDAI के साथ साथ अगर देखा गए, तो finance ministry भी 0GST के पक्ष में है, सिर्फ मैं इससे related बात करा हूँ, यहापे हो रही है, उससे related 0GST की बात हो रही है, बाकी individual insurance की बात करे, तो वहापे जो अभी के rates है, वो वैसे है रहेंगे, तो इससे related हर कोई आपे इंतजार कर रहा था, बट वो इंतजार की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो इंतजार अभी और लंबा है आपे होने वाला है, ठीक है, तो यह सारी खबरे हम लोग को फिलाल तो रिपोर्ट के जरीए देखने का आपे मिल रही है, और इसी चीज़ के चलते जो insurance stock से, वो हर किसी के radar के उपर यहापे ज़रूर रहने वाले है, फिलाल आज की दिन की बात करें, तो थोड़ा सा लाल निशानी हम लोग को insurance segment में देखने को लें, इसमें अलग-अलग type के सारे insurance आजाते है, life की बात कर ले, उसी के साथ हेल्थ insurance की बात कर ले, या फिर अगर हम लोग general insurance की बात करें, यह सारे segment हम लोग को धिमे-धिमे करके cover होते वे देखने का आपे मिलने वाले है, अभी हम लोग इंदर यह सारे insurance cover यहापे होने वाले, तो उसका आने वाला जो premium रहेगा, उसको भी उसी वेसे यहापे distribute भी यहापे किया जाएगा, अगर GST अगर यहापे नहीं रखा जाता है, यह सबसे बड़ा game changer रहने वाला है, कि अगर मगर वाली बात है, फिलाल तो ऐसा बोला जा कि no GST या फिर इब्दम lowest level का GST रख सकते है, ठीक है, देखने वाली बात होगी, क्या होता है अगर के, तो अगर ऐसा किया जाता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा हमनों को insurance के policy हापे हमनों को बिकते वे देखने का आपे मिल सकते है, अगर ज़्यादा business अगर हो जाता है, तो आपको सस्ते options भी देखने का आपे मिल सकते है, बट ये सारी चीज़े जो मैं बोल रहा हूँ, इसमें bad news कौन सी है, कि yes, फिलाल अगर देखा गया, तो जैसे मैंने आप लों को का कि ये चीज़े delay होते भी देखने है, बट yes, शायद से ये delay होते भी देखने हो कमने है, नहीं, अभी election का result कब रहेगा, शायद से 3 या फिर 5 December ऐसा कुछ result का दिन है, उसके बाद अगर immediately, अगर GST Council की बेठा कर हो जाती है, then might be हम लोग जो वीचार कर रहे थे, कि 1st January को इसको यहापे launch करने की पहली official date थी, वो शायद से मतलब जैसे प्लान किया था, वैसे यहाप आपे launch हो जाये करके, बड़ अगर GST Council के बेठा की delay हो जाती है, तो फिर वो जो date पहले भी बताई गई थी, 1st January, वो भी हम लोग को delay होते भी देखने का आपे मिल जाएगी, so definitely हर को ही यहापे इसका इंतजार कर रहे था, जो insurance segment में ज्यादा focus यहापे रखता है, कि यह ची deletion हो सकता है, तो life, health, personal accident and property यह चार coverage आपे दिये जा सकते हैं, अगर हम लोग price की बात करें, premium के हिसाब से, so 800 से लेके 1200 per year यह premium यहापे रह सकता है, काफी कम, इसी चीज़ के चलते हैं, आप देख सकते, life and personal accident cover, 2,00, तक यहापे रहेगा, property insurance की बात करें, तो 1,00, तक दाए हम लोगों को मिलते भी देखने हो का आपे मिलने वाले, जैसे मैंने का, यह सारे report के जरी खबरे हैं, इसमें कुछ चीज़े plus या फिर minus भी हापे हो सकती है, but ultimately यही चीज़ देखने वाली रहेगी, कि जैसे ही election का result सामने आ जाता है, उसके बाद next GST council की beta cup होगी, यह सबसे important चीज़ है, जैसे वो beta के आपे रहेगी, उसमें यह वाला मुद्दा, सबसे आपे prime मुद्दा यहापे रह सकता है, एक बार यहापे इसके उपर कोई अगर GST अगर वो नहीं setup करते है, तो काफी अच्छी खबर हमनों को आने वाले भवी शमय देखने का आपे मिल स सकते हो, तो मिलते हैं अगले वडियो में तब तक के लिए, बाबाई